हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो chemical kinetics का लेक्चर नंबर फोर और जिसमें आज हम पढ़ने जा रहे हैं वेग नियम और अभिक्रिया की कोटि, यानी कि rate law and order of reaction. तो ये जो अभिक्रिया की कोटि है ना, chemical kinetics चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आज की वीडियो को ध्यान से समझना है क्या ये rate law और Order of reaction. इससे प्रीवियस जो वीडियो आया था chemical kinetics जीरो थ्री, जिसमें हमने फैक्टर्स की बात की थी जिन पर rate of reaction डिपेंड करता है, यानी कि factors on which rate of reaction depend, जिसमें एक फैक्टर आया था सांद्रता, यानी कि कंसंट्रेशन, कि डिफरेंट स्पेसीज की हम सांद्रता में चेंज करें तो कैसे जो है rate of reaction चेंज होगा, यानी कि अभिकारक या फिर उत्पाद के सांद्रण में यदि हम परिवर्तन करें तो किस प्रकार से जो है rate of reaction में चेंज होगा। उसी बात को समझाया था किसने, इस rate law ने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। मेरा नाम है नवल पडियार, ये आपका और हमारा खूबसूरत सा चैनल ChemStudy। कॉपी और पेन निकाल लें और अपने नोट्स बनाना शुरू कर दें। तो वेग नियम की बात करने से पहले हम बात करते हैं स्टूडेंट सांद्रता पर अभिक्रिया दर की निर्भरता, किस प्रकार से जो है rate of reaction जो है सांद्रता पर निर्भर करता है। सांद्रता पर अभिक्रिया दर की निर्भरता, जो कि हमें यह rate law ही बताता है कि सांद्रता पर जो है अभिक्रिया की दर जो है किस प्रकार निर्भर करती है, कौन बताता है, वेग नियम। हमने प्रीवियस लेक्चर्स में बात कर ली थी कि जैसे जैसे कोई रासायनिक अभिक्रिया आगे बढ़ती है वैसे वैसे जो है अभिकारकों के सांद्रण में क्या होता है, कमी होती जाती है, यानी कि जैसे जैसे कोई रिएक्शन होती है वैसे वैसे जो है अभिकारकों की मात्रा जो है घटती जाती है और उत्पादों के सांद्रण में क्या है बढ़ोतरी होती रहती है, यानी कि उत्पाद के सांद्रण में वृद्धि होती रहती है, यानी कि अभिक्रिया के वेग में कमी होती है, जो कि दर्शाता है कि अभिक्रिया का वेग जो है अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर करता है। हमने जो है डायग्राम ग्राफ बनाया था सांद्रण और टाइम के बीच में, किसके बीच में, सांद्रण और सांद्रता और कंसंट्रेशन और टाइम के बीच में। तो जैसे जैसे टाइम स्पेंड होता जाता है वैसे वैसे जो है अभिकारकों के सांद्रण में कमी, ये क्या है रिएक्टेंट, और जैसे जैसे जो है टाइम बढ़ता जाता है वैसे वैसे क्या होता है उत्पादों के सांद्रण में वृद्धि, यानी कि प्रोडक्ट, और ये क्या है रिएक्टेंट। तो इस प्रकार से जो है ये ग्राफ देखा था हमने कि सांद्रता पर अभिक्रिया दर की निर्भरता किस प्रकार से है। जैसे जैसे जो है टाइम व्यतीत होता जाएगा वैसे वैसे क्या होगा, अभिकारक के सांद्रण में कमी होती जाएगी और साथ ही क्या होगा, उत्पाद के सांद्रण में वृद्धि होती जाएगी। यानी कि यह प्रदर्शित कर रहा है कि अभिक्रिया का जो वेग है, rate of reaction है जो, वह अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर करता है। कई रिएक्शन में क्या है, जो rate of reaction होता है वह क्या है, उत्प्रेरक पर भी निर्भर करता है, साथ ही प्रोडक्ट के सांद्रण पर भी निर्भर करता है। लेकिन यहाँ पर जो है जो वेग नियम है वह हमें बताता है कि सांद्रता पर जो है अभिक्रिया दर की निर्भरता किस प्रकार से होती है, कौन बताता है, वेग नियम।
तो अब बात करते हैं स्टूडेंट rate law यानी कि वेग नियम। तो किसी अभिक्रिया में अभिकारकों के सांद्रण और अभिक्रिया वेग को क्या है, हम प्रायोगिक रूप से यानी कि एक्सपेरिमेंट करके जो है व्यक्त कर सकते हैं। जो किसी भी rate of reaction और अभिकारकों के सांद्रण के बीच में जो संबंध है उसको हम जो है उसके मात्रात्मक संबंध को जो है प्रयोगों के द्वारा व्यक्त कर सकते हैं, यानी कि एक्सपेरिमेंट करके व्यक्त कर सकते हैं। और जिसे क्या है एक गणितीय व्यंजक के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, यानी कि उसको जो है हम मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के रूप में प्रदर्शित कर सकते हैं, जिसे बोला जाता है वेग नियम। क्या बोला जाता है? वेग नियम। जिस नियम के अनुसार क्या होता है, किसी दिए गए निश्चित ताप पर क्या है, कोई निश्चित ताप दिया गया होगा और उस पर क्या है, किसी अभिक्रिया का जो वेग होगा वह अभिकारकों के सांद्रण के या फिर संक्रिया मात्राओं के गुणनफल के समानुपाती होता है। यानी कि तो जो वेग नियम है वह हमें क्या बता रहा है, सांद्रता पर जो है अभिक्रिया की निर्भरता। कौन बताता है? वेग नियम। और नियम के अनुसार क्या है, नियमानुसार है, नियमानुसार, किस नियमानुसार? वेग नियमानुसार निश्चित ताप पर जो भी दिया गया ताप होगा, निश्चित ताप पर अभिक्रिया की दर, अभिक्रिया की दर प्रोपोर्शनल होती है किसके? अभिकारकों के, अभिकारकों के, अभिकारकों के सांद्र, सांद्रण के गुणनफल के। ये कौन कहता है? वेग नियम। क्या कहता है? पहले तो बात करता है कि सांद्रता पर जो है अभिक्रिया दर की निर्भरता को जो है वेग नियम दर्शाता है। और इस नियम के अनुसार क्या होता है, कोई निश्चित ताप दिया होगा जिस पर जो है rate of reaction क्या होता है, अभिकारकों के सांद्रण के गुणनफल के समानुपाती होता है। और अभी मैंने आपको बताया कि वेग नियम क्या है, एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है जो कि क्या है, अभिकारकों के सांद्रण पर अभिक्रिया के दर की प्रायोगिक निर्भरता को व्यक्त करता है। तो क्या है, लिख सकते हैं आप, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन मतलब गणितीय व्यंजक है, गणितीय व्यंजक है, व्यंजक है जो कि अभिकारकों के, अभिकारकों के सांद्रण की, जो कि अभिकारकों के सांद्रण पर अभिक्रिया दर की प्रायोगिक यानी कि एक्सपेरिमेंटल प्रायोगिक निर्भरता को व्यक्त करता है। क्या करता है? प्रायोगिक निर्भरता को व्यक्त करता है। तो जो rate of reaction की सांद्रण पर डिपेंडेंसी होती है, यानी कि अभिक्रिया की दर की जो सांद्रता पर निर्भरता होती है, उसको ज्ञात करने का केवल और केवल एक तरीका है जो कि हमारे पास क्या है, एक्सपेरिमेंटल मेथड। कौन सा मेथड? प्रायोगिक मेथड। प्रायोगिक विधि के द्वारा जो है हम किसी भी रासायनिक अभिक्रिया की दर की सांद्रता पर निर्भरता को ज्ञात कर सकते हैं। तो जो आर ओ आर की सांद्रता पर, पर निर्भरता होती है, केवल और केवल किसके द्वारा ज्ञात की जाती है? प्रयोगों के द्वारा। निर्भरता को प्रयोगों से ज्ञात किया जाता है। केवल और केवल एक ही मेथड है, कौन सा? एक्सपेरिमेंटल मेथड, कि हम क्या है एक्सपेरिमेंट करेंगे और उससे जो क्या है किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के लिए जो है rate law दे देंगे। तो वेग नियम को जो है हम उदाहरण की मदद से समझते हैं कि किस प्रकार से जो है इसके लिए मैथमेटिकल एक्सप्रेशन हम ज्ञात करते हैं। तो माना कोई रासायनिक अभिक्रिया है, कोई सामान्य रासायनिक अभिक्रिया, सामान्य अभिक्रिया है A plus B gives C, जहां पर ए और बी क्या है अभिकारक है और सी क्या है प्रोडक्ट है। तो A plus B gives C. तो इसके लिए हम किस प्रकार से जो है वेग नियम लिखेंगे। तो नियमानुसार क्या है, निश्चित ताप पर अभिक्रिया की दर जो है समानुपाती होती है अभिकारकों के सांद्रण के गुणनफल के। तो अभिकारक कौन कौन से हैं, ए और बी। तो जो अभिक्रिया की दर या फिर वेग कह लो, वेग is proportional किसके, सांद्रण किसके, ए और बी के सांद्रण के। और यहां से जब जो है ये समानुपाती स्थिरांक हटेगा तो क्या होगा, समानुपाती का चिन्ह हटेगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, नियतांक लग जाएगा, जो कि क्या होगा के ए सांद्रता बी, जहां पर ए क्या है अभिकारक, अभिकारक ए की सांद्रता या फिर मोलर सांद्रण, और बी क्या है अभिकारक बी की सांद्रता, अभिकारक बी की सांद्रता, और के क्या है वेग स्थिरांक, वेग स्थिरांक या फिर दर स्थिरांक या फिर विशिष्ट अभिक्रिया दर, विशिष्ट अभिक्रिया दर। के क्या है यहाँ पर वेग स्थिरांक कह लो या फिर दर स्थिरांक कह लो या फिर विशिष्ट अभिक्रिया दर। एक दूसरा उदाहरण देखते हैं यहाँ पर, जिसके लिए हम क्या है rate law एक्सप्रेशन को फाइंड करेंगे। सपोज that कोई रिएक्शन क्या है, कोई सामान्य अभिक्रिया है two A plus, two A plus B gives product. यहाँ पर टू ए और बी क्या है रिएक्टेंट हो गए और पी क्या है यहाँ पर प्रोडक्ट है। तो हमने क्या किया, एक्सपेरिमेंट किया, यानी कि प्रयोग किया, एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया, और उसमें क्या हुआ कि हमने क्या किया, ए के कंसंट्रेशन को है दो गुना किया। क्या किया, ए के कंसंट्रेशन को दो गुना किया, और जब प्रैक्टिकल किया तो देखा कि ए के कंसंट्रेशन को दो गुना करने पर जो है rate of reaction क्या हो रहा है, rate of reaction भी दो गुना हो जा रहा है।
यानी कि प्रोपोर्शनल हो रहा है, समानुपाती है। क्यों? क्योंकि जब हमने जो है कंसंट्रेशन को दो गुना किया तो अभिक्रिया की दर भी क्या है, बढ़ रही है। तो इसलिए जो है जो कंसंट्रेशन है वह क्या है, rate of reaction के समानुपाती है। तो हम लिख सकते हैं आर ओ आर या फिर अभिक्रिया दर या फिर वेग, वेग is proportional किसके, ए के, किसके, कंसंट्रेशन ऑफ ए के। यहाँ पर घात एक लिख सकते हैं। यहाँ पर क्या किया हमने, सबसे पहले जो है कंसंट्रेशन ऑफ ए को जो है दो गुना किया, जिससे क्या हुआ, rate of reaction जो है दो गुना हो जाता है। और यहाँ पर जो बी की कंसंट्रेशन थी उसको कांस्टेंट रखा, उसके मान में जो है कोई परिवर्तन नहीं किया। दूसरी बारी क्या किया हमने, कंसंट्रेशन ऑफ बी, बी की सांद्रता को जो है दो गुना कर दिया। क्या किया, बी के सांद्रण को दो गुना कर दिया। तो जब बी के सांद्रण को दो गुना किया तो जो rate of reaction था आर ओ आर क्या हो गया, चार गुना हो गया। ये प्रैक्टिकल से पता चल रहा है हमें, मान रहे हैं हम, ठीक है, कि प्रैक्टिकल किया और ये, ये हमारे पास जो है डेटा आ रहा है। तो क्या होगा यहाँ के लिए, क्या होगा, R O R is proportional B square. तो इस रिएक्शन के लिए वेग नियम क्या लिखेंगे हम टोटल, वो लिखेंगे R O R is proportional A की पावर वन इंटू बी की पावर टू। यहाँ से जब जो है हम समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो क्या होगा, समानुपाती का चिन्ह हटेगा तो R O R is equal to K, जो कि क्या है समानुपाती स्थिरांक है। और इस समानुपाती स्थिरांक को क्या बोला था मैंने, दर स्थिरांक या फिर वेग स्थिरांक या फिर विशिष्ट अभिक्रिया दर। तो के ए की पावर वन बी की पावर टू। और यहाँ पर जो ये घातांक है, घातांक यानी कि जो ये क्या है ए की पावर और बी की पावर में है, ये कुछ भी हो सकते हैं। हो सकता है यहाँ पर जो है दो यहाँ पर हो जाए ए की पावर में, हो सकता है बी की पावर में एक हो जाए, हो सकता है ए की पावर में कोई नेगेटिव वैल्यू हो जाए, हो सकता है कोई फ्रैक्शनल वैल्यू भी हो सकती है, फ्रैक्शन में भी हो सकता है। मैं कह दूं कि जो बी का कंसंट्रेशन है उसको दो गुना करने पर जो है rate of reaction में नो चेंज, कोई परिवर्तन नहीं हुआ, यानी कि जो rate of reaction है वो बी के कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा फिर बी की पावर जीरो, यानी कि बी के कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर जो पावर में है वैल्यूज़ है वो कुछ भी हो सकती है, फ्रैक्शनल वैल्यूज़ या फिर माइनस में या फिर इंटीजर बोल लो, तो कोई सी भी वैल्यू हो सकती है। या फिर यहाँ पर जो है बी के सांद्रण को चार गुना कर दिया जाए। मैं क्या हूँ, मैं जो यहाँ पर बी के सांद्रण को चार गुना कर दूँ, जिससे कि क्या है rate of reaction जो अभिक्रिया की दर है वह दो गुना हो जाए, तो जो rate of reaction होगा वह क्या है अंडर रूट बी के बराबर हो जाएगा, यानी कि बी की पावर एक बटे दो, जो पावर में आएगा बी की पावर एक बटे दो हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर जो वेग नियम जो है हम यहाँ पर ज्ञात कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ एक्सपेरिमेंट की मदद से, किससे, प्रयोग के आधार पर, सिर्फ और सिर्फ प्रयोग से, प्रयोग के आधार पर, प्रयोग के आधार पर ज्ञात किया जा सकता है। जो एक्सप्रेशन यहाँ पर है ये क्या है, आर ओ आर का एक्सप्रेशन, यानी कि वेग नियम का एक्सप्रेशन है।
ये हो गया यहाँ पर, क्या है ये, गणितीय व्यंजक है वेग नियम का, वेग नियम का व्यंजक। इसे और क्लेरिफाई करते हैं, वो कैसे होगा। तो माना हमारे पास रिएक्शन क्या थी, जो अभिक्रिया थी, अभिक्रिया थी सामान्य अभिक्रिया थी, क्या थी सामान्य अभिक्रिया, क्या थी, two A plus B gives product, क्या प्रोडक्ट। तो यहाँ पर क्या है, पहले जो है ए के कंसंट्रेशन में चेंज होने पर जो है rate of reaction क्या होता है, तो आर ओ आर या फिर स्मॉल are लिख लो, इस प्रोपोर्शनल किसके, कंसंट्रेशन ऑफ ए की पावर एक्स, ठीक है। ऐसे ही बी के कंसंट्रेशन में चेंज करने पर, बी के सांद्रण में परिवर्तन करने पर जो है rate of reaction क्या होगा, R O R small R is proportional B की पावर वाई, क्या होगा। और ये क्या है, एक्सपेरिमेंट से, ठीक है, क्या कर रहे हैं यहाँ पर, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं इस अभिक्रिया के लिए, जो अभिक्रिया दी गई है, तो एक्सपेरिमेंट से ये जो भी है यहाँ पर rate of reaction प्राप्त हो रहा है, किससे प्राप्त हो रहा है, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं हम जब, जबकि क्या है ए के कंसंट्रेशन यानी कि ए के सांद्रण में जो है चेंज कर रहे हैं तो rate of reaction क्या आ रहा है, ए की पावर एक्स, और जब हम बी के सांद्रण में चेंज कर रहे हैं तो rate of reaction क्या आ रहा है, बी की पावर वाई। जब हम इन दोनों इक्वेशन को एक साथ लिखते हैं तो rate of reaction या स्मॉल are is proportional सांद्रता ए की पावर एक्स इंटू सांद्रता बी की पावर वाई, सांद्रता ए की पावर एक्स इंटू सांद्रता बी की पावर वाई। यहाँ से जो है ये समानुपाती का चिन्ह हटेगा तो क्या हो जाएगा, आर ओ आर या small R is equal to K, समानुपाती नियतांक यानी कि प्रोपोर्शनल कांस्टेंट यहाँ पर लग जाएगा, जो कि क्या है के, और ए की पावर एक्स बी की पावर वाई। तो यहाँ पर जो है ये जो एक्सप्रेशन आया है, जो ये व्यंजक आया है, ये क्या है, rate law, rate law expression, वेग नियम का गणितीय व्यंजक। क्या है ये, वेग नियम का गणितीय व्यंजक। जहां पर जो है ए क्या है, ये है अभिकारक, अभिकारक, अभिकारक ए का सांद्रण, इसी प्रकार से बी अभिकारक बी का सांद्रण। इसी प्रकार जो x है, x क्या है यहाँ पर, ए के सापेक्ष अभिकारक ए के सापेक्ष, अभिकारक ए के सापेक्ष अभिक्रिया की कोटि, order of reaction with respect to reactant A. इसी प्रकार से जो y है वह क्या है, अभिकारक B के सापेक्ष अभिक्रिया की कोटि है, यानी कि order of reaction with respect to B। और जो यहाँ पर x plus Y होगा, x plus Y वो क्या होगा, कुल अभिक्रिया की कोटि, कुल अभिक्रिया की कोटि, और जिसे क्या है स्मॉल एन से प्रदर्शित करते हैं, यानी कि n is equal to x plus y, n is equal to x plus y, जो कि क्या है, ये जो n है order of reaction, order of reaction क्या है ये, Order of reaction. और जो यहाँ पर x है वह क्या है, वह नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, या फिर कोई फ्रैक्शनल वैल्यू भी हो सकती है। ऐसे ही y भी क्या है, नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, या फिर फ्रैक्शनल वैल्यू हो सकता है। ऐसे ही जो है सेम x plus Y यानी कि n भी क्या है, नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, या फिर कोई भी फ्रैक्शनल वैल्यू हो सकती है। तो यहाँ पर किसी भी अभिक्रिया की दर और अभिकारकों के सांद्रण की मात्रा के मध्य में जो है मात्रात्मक संबंध सर्वप्रथम किसने दिया था, गुल्डबर्ग और वागे ने दिया था। और इन्होंने क्या किया था, एक नियम दिया था जिसे क्या बोला जाता है, द्रव्यानु द्रव्यानुपाती का नियम, यानी कि द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम दिया था इन्होंने, मास एक्शन लॉ, जिसके अकॉर्डिंग क्या था, द्रव्यानुपाती क्रिया का नाम किसने दिया था, गुल्डबर्ग, गुल्डबर्ग एवं वागे ने। नियम क्या दिया था, द्रव्यानुपाती क्रिया का, जिस नियम के अनुसार जो rate of reaction होगा, यानी कि इसी अभिक्रिया के लिए निकाल रहा हूं मैं, तो जो rate of reaction होगा वह क्या होगा, इज प्रोपोर्शनल ए की पावर ए के साथ क्या है यहाँ पर टू इंटू बी की पावर वन, यानी कि पावर में जो है ये जो स्टाइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है वो आएंगे। जो rate of reaction होगा वह सांद्रण के गुणनफल के समानुपाती होगा और साथ ही क्या आएगी उसमें, स्टाइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट जो है उनकी सांद्रण की घात में आते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ऐसा नहीं होता है। कहाँ पर, जब हम यहाँ पर rate law एक्सप्रेशन को जो है एक्सपेरिमेंट की मदद से ज्ञात करते हैं तो वहाँ पर जो है स्टाइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट नहीं लिए जाते हैं। अगर हम यहाँ पर स्टाइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट लेंगे तो इसका मान क्या होना चाहिए, जो ये कुल अभिक्रिया की कोटि आ रही है या फिर एक्स का मान आ रहा है या फिर वाई का मान आ रहा है, तो ये क्या है, हमेशा पॉजिटिव ही आएगा। क्योंकि जब भी जो हम यहाँ पर जो स्टाइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट लेंगे तो क्या होंगे, वो पॉजिटिव होंगे। जबकि इनके मान क्या है, जरूरी नहीं कि पॉजिटिव ही आए, नेगेटिव भी हो सकते हैं, पॉजिटिव भी हो सकते हैं, जीरो भी हो सकते हैं या फिर फ्रैक्शनल वैल्यू में भी हो सकते हैं। तो इसलिए जो है जो गुल्डबर्ग एवं वागे ने नियम दिया था ये सभी रिएक्शन के लिए अप्लाई नहीं हुआ था, क्योंकि कुछ रिएक्शन में क्या हो रहा था, स्टाइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से जो है उसका वेग नियम नहीं ज्ञात हो रहा था। किसकी मदद से ज्ञात हो रहा था, जो rate law एक्सप्रेशन है वह सिर्फ जो है एक्सपेरिमेंट की मदद से ज्ञात हो रहा था। लेकिन द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम जो गुल्डबर्ग एवं वागे ने दिया था उसके अकॉर्डिंग क्या था कि स्थिर ताप पर किसी अभिक्रिया की जो दर होती है वह अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती होती है। जबकि क्या हो, जबकि प्रत्येक सक्रिय द्रव्यमान पद पर संगत स्टाइकियोमेट्रिक नियतांक की घात वहां पर स्थित हो। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो है हम स्टाइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट को घात में ले रहे हैं। किसकी घात में, अभिकारकों की सांद्रण के घात में। जबकि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो है ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो है जो घात में हम मान ले रहे हैं वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, फ्रैक्शनल वैल्यू भी हो सकती है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जो है हम यहाँ पर स्टाइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट को ले रहे हैं। तो जो ये द्रव्यानु द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम था किसका, गुल्डबर्ग एवं वागे का, यह सभी रिएक्शन के लिए अप्लाई नहीं था। इसलिए जो है यहाँ पर जो rate of reaction है इसकी मदद से, किसकी, गुल्डबर्ग एवं वागे ने जो नियम दिया था द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम, उसकी मदद से निकालना सभी रिएक्शन के लिए संभव नहीं था। यानी कि इन्होंने एक रूल तो दिया लेकिन वो सभी रिएक्शन के लिए अप्लाई नहीं हो रहा था। यानी कि जो ये रूल था गुल्डबर्ग एवं वागे का वह फेल हो गया। तो गुल्डबर्ग एवं वागे के द्रव्यानुपाती क्रिया के नियमानुसार क्या था, सपोज that हमारे पास कोई सामान्य अभिक्रिया है जिसके लिए हमें क्या है, द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम के अनुसार जो कि क्या है वागे और गुल्डबर्ग ने दिया था, वेग नियम की गणना करनी है, यानी कि rate of reaction के मान की गणना करनी है। तो माना बात हमारे पास कोई अभिक्रिया है, कोई सामान्य अभिक्रिया है, सामान्य अभिक्रिया है जो कि क्या है, A plus B plus C gives product. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, जो Rate of reaction हो जाएगा या स्मॉल are is proportional किसके, कंसंट्रेशन ऑफ ए की घात स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट यानी कि ए, कंसंट्रेशन ऑफ बी की घात stoichiometric coefficient B into concentration of C stoichiometric coefficient C. यहाँ से जो है R O R is equal to K A की पावर ए, बी की पावर बी, सी की पावर सी। तो इस प्रकार से जो है गुल्डबर्ग एवं वागे ने नियम दिया था किसी भी अभिक्रिया के लिए rate of reaction निकालने का, लेकिन यह नियम जो है सभी रिएक्शन के लिए अप्लाई नहीं हुआ, यानी कि यह नियम फेल हो गया, जिसके कारण जो, जो है यहाँ पर एक्सपेरिमेंट की मदद से जो हम rate law एक्सप्रेशन को ज्ञात करते हैं। और यहाँ पर जो ये के है, जो के है वह क्या है, समानुपाती, समानुपाती स्थिरांक। क्या है, समानुपाती स्थिरांक। इस समानुपाती स्थिरांक को जो है क्या क्या बोला जाता है, वेग स्थिरांक, वेग स्थिरांक या फिर दर स्थिरांक या फिर विशिष्ट अभिक्रिया दर। तो नेक्स्ट बात करते हैं स्टूडेंट यहाँ पर के के बारे में, जो कि समानुपाती स्थिरांक है, यानी कि वेग स्थिरांक, वेग स्थिरांक या फिर दर स्थिरांक या फिर समानुपाती स्थिरांक के बारे में। तो यहाँ पर जो है आर ओ आर क्या आ रहा था इस अभिक्रिया के लिए, आर ओ आर या फिर small R is equal to K concentration of A की power X into concentration of B की पावर वाई। ये क्या था, rate law expression, rate law expression, ठीक है। तो यदि यहाँ पर जो है कंसंट्रेशन ऑफ ए, यदि कंसंट्रेशन ऑफ ए एक मोल पर लीटर तथा कंसंट्रेशन ऑफ बी एक मोल पर लीटर लिया जाए, लिया जाए तो क्या हो जाएगा, जो आर ओ आर या फिर स्मॉल are जो होगा वह बराबर होगा किसके, के के, क्योंकि यहाँ पर ए की जगह पे वन आ गया और बी की जगह पे भी वन आ गया।
तो यहाँ से जो है हम के को परिभाषित कर सकते हैं कि जब प्रत्येक अभिकारक की सांद्रता को इकाई लिया जाए, क्या किया जाए, एक मोल पर लीटर लिया जाए सांद्रता को। जितने भी अभिकारक जो है उस अभिक्रिया में उपस्थित हैं, जितनी भी स्पेसीज जो है उस अभिक्रिया में उपस्थित है, जो भाग ले रही है अभिक्रिया में, जब उन्हें जो है एक इकाई लिया जाए तो जो अभिक्रिया का वेग होता है वह किस, वह किसके बराबर होता है, वेग स्थिरांक के बराबर। यानी कि जब प्रत्येक अभिकारक की सांद्रता को इकाई लिया जाए तो अभिक्रिया वेग ही वेग स्थिरांक कहलाता है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं जब प्रत्येक अभिकारक की सांद्रता को इकाई लिया जाए तो अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया वेग वेग स्थिरांक के कहलाता है। क्या होता है, के कहलाता है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं इसकी यूनिट की, किसकी, के की यूनिट की। तो के की यूनिट क्या हो जाएगी, के की यूनिट निकालते हैं अब। तो के की यूनिट यानी कि वेग स्थिरांक, वेग स्थिरांक के का मात्रक। तो किस प्रकार से निकाल सकते हैं, यहाँ से हम इस rate law एक्सप्रेशन से लिख सकते हैं K is equal to R O R upon concentration of A की power x into concentration of B की पावर वाई। ठीक है, और हमें जो rate of reaction अभिक्रिया की दर है उसका जो मात्रक है वो हमने जो है प्रीवियस लेक्चर में प्राप्त कर लिया था, जो कि क्या था, rate of reaction का जो मात्रक होता है mole per litre second inverse. क्या था, mole per litre second inverse. तो यहाँ पर जो है पुट करते हैं, और जो सांद्रता होती है, जो सांद्रता यानी कि जो ए या फिर बी का जो मात्रक होगा वो क्या होगा, मोल पर लीटर। तो यहाँ पर पुट करते हैं इसमें इन दोनों मानों को, तो क्या हो जाएगा, K is equal to mole per litre second inverse, क्या हो जाएगा, mole per litre second inverse divided by K is equal to A की पावर एक्स, तो ए का मात्रक क्या है वहाँ पर, मोल पर लीटर की power x into mole per litre की पावर वाई, ठीक है। और हमें पता है यहाँ पर एक्स और वाई क्या है, एक्स जो है यहाँ पर अभिकारक ए के सापेक्ष में अभिक्रिया की कोटि है, और जो वाई है अभिकारक वाई अभिकारक बी के सापेक्ष में अभिक्रिया की कोटि। और तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई, यानी कि तो हमें पता है कि जो कुल अभिक्रिया की कोटि होती है उसे एन से प्रदर्शित किया जाता है, वो जो कि क्या होती है, एक्स प्लस वाई हमने अभी अभी ज्ञात किया था। तो यहाँ से जो है ज्ञात होगा mole per litre second inverse divided by, जो घातें जुड़ जाएंगी, क्यों, क्योंकि आधार समान होने पर घातें क्या है, हमेशा जुड़ती हैं। तो mole per litre x plus Y क्या हो गया, एक्स प्लस वाई, और एक्स प्लस वाई की जगह पे क्या रख देंगे हम, एन, क्या रख देंगे, एन। यहाँ पर डायरेक्ट कर दिया मैंने, एन रख दिया है। तो यहाँ पर क्या है, ये के का मात्रक आ गया, क्या आ गया, mole per litre second inverse divided by mole per litre की पावर एन। तो यहाँ पर इस एक्सप्रेशन को जो है हम आगे भी सॉल्व कर सकते हैं या फिर यहीं तक इसको छोड़ सकते हैं। तो हमें क्या प्राप्त हुआ, K is equal to mole per litre second inverse divided by mole per litre की पावर एन। तो इस एक्सप्रेशन से हम बता सकते हैं कि जो वेग स्थिरांक का मात्रक होता है, जो वेग स्थिरांक की यूनिट होती है, जो के की यूनिट होती है, वह डिपेंड करती है, वह निर्भर करती है किस पर, अभिक्रिया की कोटि एन पर। तो जो के है, के यानी कि वेग स्थिरांक, वेग स्थिरांक अभिक्रिया की कोटि पर निर्भर करती है, निर्भर करती है। यानी कि जो वेग स्थिरांक का मात्रक होता है वह अपने साथ क्या है, अभिक्रिया की कोटि को भी लिए हुए होता है। यानी कि हम जो है किसी भी अभिक्रिया के वेग स्थिरांक के मात्रक को देखकर बता सकते हैं कि वह अभिक्रिया जो है कौन सी कोटि की होगी, यानी कि जीरो ऑर्डर की होगी या फिर फर्स्ट ऑर्डर की होगी या फिर सेकंड ऑर्डर की होगी या फिर एंथ ऑर्डर की होगी। तो हम किससे बता सकते हैं, के के मात्रक को देखकर हम यह ज्ञात कर सकते हैं कि अभिक्रिया कौन सी कोटि की हो रही है, अभिक्रिया की कोटि कौन सी है, अभिक्रिया की कोटि किस प्रकार की है। यहाँ पर हम इस के के मान को जो है आगे भी सॉल्व करके निकाल सकते हैं। के इज इक्वल टू, ये वाला टर्म ऊपर चला जाएगा, ये क्या हो जाएगा, जो पावर है वो माइनस में आ जाएगी, तो मोल पर लीटर वन माइनस एन, क्या हो जाएगा, one minus n second inverse. तो इससे जो है हम किसी भी अभिक्रिया की कोटि के लिए जो है वेग स्थिरांक का मान ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं अलग अलग प्रकार की अभिक्रिया की कोटियों के लिए जो है वेग स्थिरांक का मान यानी कि के के मान की गणना। तो क्या होगा, यहाँ पे लिखते हैं अभिक्रिया, अभिक्रिया की कोटि यानी कि एन, और यहाँ पे लिख देते हैं हम वेग स्थिरांक, वेग स्थिरांक के का मात्रक। तो यहाँ पर जब जो है n is equal to zero होगा, पहले क्या n is equal to zero रखना है, यहाँ पर जो यहाँ पर फॉर्मूला आया है इस एक्सप्रेशन में जो है n is equal to zero रखना है। तो k is equal to क्या है, n is equal to zero का मतलब कि जीरो Order Reaction, शून्य कोटि की अभिक्रिया, हिंदी में क्या बोलते हैं, शून्य कोटि की अभिक्रिया, जिस अभिक्रिया की कोटि जो है शून्य हो। तो k बराबर क्या हो जाएगा, n बराबर हमने क्या रखना है, जीरो। तो मोल फॉर्मूला क्या यहाँ पर, मोल अपॉन लीटर की power one minus n second inverse. तो यहाँ पर क्या है, जीरो रखना है, तो k का मात्रा क्या आ जाएगी इसके लिए, मोल पर लीटर वन माइनस जीरो क्या हो जाएगा, वन और सेकंड इनवर्स। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर k का मान इसके लिए, मोल पर लीटर सेकंड इनवर्स, क्या आ जाएगा, मोल पर लीटर सेकंड इनवर्स। इसी प्रकार से, इसी प्रकार से क्या है, जब n बराबर एक यानी कि first order reaction, प्रथम कोटि की, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए, तो इस एक्सप्रेशन में जो है n is equal to one रखना है। तो k बराबर क्या हो जाएगा, मोल पर लीटर वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो वन माइनस वन जीरो हो गया, ये जीरो हो गया पूरा, और सेकंड इनवर्स। तो जब किसी भी अंक की घात जो है, किसी भी संख्या या किसी भी अंक की घात जो है जीरो होती है तो उसका मान क्या होता है, एक होता है। और वन इंटू सेकंड इनवर्स क्या हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा सेकंड इनवर्स। तो यहाँ पर जो है इसके लिए क्या आ रहा है मात्रक, सेकंड इनवर्स। ऐसे ही यदि n बराबर दो, n बराबर दो, तो ये क्या है, द्वितीय कोटि की, द्वितीय कोटि की रिएक्शन, second order reaction. तो यहाँ पर जब हम n बराबर दो रखेंगे तो क्या होगा, K is equal to mole per litre one minus two, one minus two क्या हो जाएगा, माइनस वन और सेकंड इनवर्स। तो ये आएगा मोल, क्या mole inverse litre second inverse, mole inverse litre second inverse. तो ये क्या आ गया इसका मात्रक, mole inverse litre second inverse. ऐसे ही जो है हम किसी भी कोटि के लिए, किसी भी फ्रैक्शनल मान के लिए या फिर जीरो के लिए, एक के लिए या फिर नेगेटिव मान के लिए भी जो यहाँ पर क्या है के के मान की मात्रक की गणना कर सकते हैं। यदि यहाँ पर जो है n is equal to, n is equal to क्या है, n is equal to half हो तो क्या हो जाएगा, हाफ हो तो ये हो जाएगा k is equal to mole per litre एक में से एक बटे दो घटा सेकंड इनवर्स, दो में से एक या दो ही कम दो, एक बटे दो ही आएगा, तो ये हो जाएगा मोल पर लीटर की पावर हाफ सेकंड इनवर्स। ऐसे ही यदि इसी प्रकार जो है n is equal to यानी कि अभिक्रिया की कोटि जो है तीन हुई तो क्या हो जाएगा, थर्ड Order reaction यानी कि तृतीय कोटि की अभिक्रिया, तृतीय कोटि की अभिक्रिया। तो इसके लिए किस प्रकार से निकालेंगे, यहाँ पर जो है n is equal to three रख देंगे तो क्या हो जाएगा, k is equal to mole per litre one minus three second inverse. तो ये क्या आ जाएगा, k is equal to mole per litre minus two second inverse. ये क्या हो जाएगा, k is equal to mole की power minus two litre square और सेकंड इनवर्स। तो क्या आ रहा है इसका, तृतीय कोटि अभिक्रिया के लिए क्या आ रहा है, के का मान यानी कि वेग स्थिरांक का मात्रक जो है mole litre square second inverse. तो इस प्रकार से जो हम यहाँ पर क्या है वेग स्थिरांक के के मात्रक की गणना जो है अलग अलग प्रकार की अभिक्रियाओं की कोटि के लिए कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं स्टूडेंट अभिक्रिया की कोटि की यानी कि Order of reaction की। तो अभिक्रिया की कोटि थोड़ा बहुत आइडिया तो आपको हो गया होगा कि क्या होती है। क्या होती है, अभिकारकों के सांद्रण की घातों का जो योग होता है, क्या होती है वो अभिकारक की अभिक्रिया की कोटि। तो हेडिंग डाल लें, अभिक्रिया की कोटि, order of reaction, order of reaction. तो अभिक्रिया की कोटि क्या होती है? किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले उन अभिकारक अणुओं की संख्या जिनके सांद्रण में परिवर्तन होने से जो है अभिक्रिया के वेग का निर्धारण होता है, उसे क्या बोला जाता है? अभिक्रिया की कोटि। यानी कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारकों के सांद्रण की घात जो है उस अभिकारक के सापेक्ष क्या कहलाती है? अभिक्रिया की कोटि कहलाती है। तो यहाँ पर लिखते हैं अभिक्रिया की कोटि क्या होती है? किसी भी रासायनिक उन जिनके जिनके सांद्रण में परिवर्तन से परिवर्तन से आर ओ आर के मान की गणना की जाती है। और दूसरी डेफिनेशन क्या लिख सकते हैं आप कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारकों के सांद्रण की घात क्या है? किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारकों अभिकारकों के सांद्रण की घात उस अभिकारक के सापेक्ष उस अभिकारक के सापेक्ष अभिक्रिया की कोटि कहलाती है, कोटि कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए हम क्या ले सकते हैं, कोई सामान्य अभिक्रिया है। एग्जाम्पल के लिए क्या है, कोई सामान्य अभिक्रिया है, A A plus B, B plus C, C gives क्या प्रोडक्ट। तो यहाँ पर जो है आर ओ आर क्या हो जाएगा, यानी कि इसको स्मॉल are से लिख लो, या फिर अभिक्रिया का वेग, वेग या फिर are is proportional किसके, सांद्रता ए की पावर एक्स मान लो इंटू बी की पावर वाई इंटू सी की पावर जेड। तो यहाँ पर जो है जब R is equal to K A की पावर एक्स, बी की पावर वाई और सी की पावर जेड। तो यहाँ पर कुल जो अभिक्रिया की कोटि होगी वो क्या होगा, overall, overall order of reaction N is equal to X plus Y plus Z. क्या हो जाएगा, X plus Y plus Z. ये तो ओवरऑल Order of reaction है, जहां पर एक्स क्या है, एक्स इज इक्वल टू अभिकारक, अभिकारक ए के सापेक्ष, अभिकारक ए के सापेक्ष अभिक्रिया की कोटि, अभिक्रिया की कोटि। इसी प्रकार से वाई अभिकारक बी के सापेक्ष अभिक्रिया की कोटि, तो बी के सापेक्ष Order of reaction. और इसी प्रकार से जो जेड है वो क्या है, अभिकारक सी के सापेक्ष अभिक्रिया की कोटि। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि जो अभिक्रिया की कोटि है, जो Order of reaction है, वह अभिकारकों के स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट पर डिपेंड नहीं करती है। क्यों नहीं करती है? क्योंकि जो अभिक्रिया की कोटि है वह एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है, हम जो है प्रयोग करके जो उस वैल्यू को प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पर जो ये एक्स वाई जेड है ये एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है, क्या है ये प्रयोगों के आधार पर प्राप्त मान, प्रायोगिक मान। तो इसलिए यहाँ पर जो ये स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है अभिकारक के, वे अभिक्रिया की कोटि जो है उन पर निर्भर नहीं करती है। अभिक्रिया की कोटि जो है सिर्फ और सिर्फ हम किससे ज्ञात कर सकते हैं, प्रयोगों के आधार पर। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ उदाहरणों की बात करते हैं। तो उदाहरण देखते हैं।
पहला उदाहरण है, फर्स्ट एग्जांपल है N two plus three H two gives two N H three. तो इसके लिए जो रेट होगा, रेट यानी कि स्मॉल are is proportional हो जाएगा एन टू की पावर वन और एच टू की power three. R is equal to हो जाएगा के एन टू की पावर वन एच टू की पावर थ्री। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, जो Order of reaction हो जाएगा, यानी कि small N, order of reaction small N is equal to one plus three four. ऐसे ही एक दूसरा उदाहरण देखते हैं, N O plus two N O plus O two gives two N O two. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, R is equal to K N O की पावर टू ओ टू की पावर वन। तो यहाँ पर जो Order of reaction यानी कि एन है, N is equal to two plus one is equal to three. और जो अभिक्रिया की कोटि है वह कुछ भी हो सकती है। जो यहाँ पर ये घातें आपको दिख रही है, मैंने पहले भी बताया था, इससे थोड़ी देर पहले आपको बताया कि जो ये घातें हैं या नेगेटिव में भी हो सकती है, पॉजिटिव वैल्यू भी हो सकती है, जीरो भी हो सकती है, या फिर फ्रैक्शनल वैल्यू भी हो सकती है। तो एन क्या है, पॉजिटिव, जीरो, नेगेटिव या फिर फ्रैक्शन में कुछ भी हो सकता है। और नेक्स्ट यहाँ पर हम जो है इस चैप्टर में zero order, zeroth order of reaction, first order of reaction and second order of reaction की बात करेंगे, यानी कि शून्य कोटि की अभिक्रिया, प्रथम कोटि की अभिक्रिया और द्वितीय कोटि की अभिक्रिया। तो पहले देखते हैं शून्य कोटि की अभिक्रिया, zeroth order of reaction, यानी कि जिस रासायनिक अभिक्रिया की कोटि जो है जीरो होती है, अर्थात वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया का वेग जो है वो अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है, अर्थात अभिक्रिया का वेग जो है अभिकारक के सांद्रण की शून्य घात के समानुपाती होता है। तो क्या होता है, अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग अभिकारकों के, अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है। क्या है, अभिक्रिया का वेग जो है अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है, यानी कि अभिक्रिया का जो वेग होता है, सीधे लिख लेते हैं आर ओ आर या फिर रेट is proportional, किसके लिए, शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए, अभिकारक, अभिकारकों के सांद्रण के, अभिकारकों के सांद्रण के सांद्रण के शून्य घात के, शून्य घात के। जो अभिक्रिया का वेग होता है वह अभिकारकों के सांद्रण की शून्य घात के समानुपाती होता है। माना हमारे पास कोई सामान्य अभिक्रिया है ए गिव्स पी, तो यहाँ पर रेट क्या हो जाएगा, रेट is proportional ए की पावर जीरो, क्योंकि यहाँ पर क्या है, शून्य कोटि की अभिक्रिया की बात कर रहे हैं, तो अभिकारक के सांद्रण की शून्य घात के समानुपाती, और रेट बराबर क्या हो जाएगा, के ए की पावर जीरो। तो यहाँ पर Order of reaction यानी कि एन क्या है, एन बराबर जीरो। जरूरी नहीं यहाँ पर इस प्रकार से भी हो सकता है A plus B plus C gives P, ठीक है। तो रेट क्या हो जाएगा, रेट बराबर ए की घात जीरो, बी की घात जीरो, सी की घात जीरो। तो यहाँ पर एन क्या हो जाएगा, zero plus zero plus zero zero. तो इस प्रकार से जो हम शून्य कोटि की अभिक्रिया को समझते हैं। उदाहरण देखते हैं, H two plus C L two gives two H C L. तो यहाँ पर क्या होगा, रेट बराबर के एच टू की पावर जीरो, सी एल टू की पावर जीरो। तो एन बराबर अभिक्रिया की कोटि बराबर हो जाएगा zero plus zero is equal to zero, N बराबर जीरो। यहाँ पर हम इस व्यंजक से जो है शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए क्या है, वेग स्थिरांक के मात्रक की भी गणना कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या दिया है, रेट बराबर के ए की पावर जीरो। तो जब किसी भी संख्या की पावर जीरो होती है तो उसका मान क्या होता है, एक होता है। तो क्या होगा, rate is equal to K, और रेट हमें पता है कि क्या है, सांद्रण परिवर्तन की दर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, के का जो हो जाएगा मोल लीटर सेकंड इनवर्स या फिर mole litre inverse second inverse. ये नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया। जिस अभिक्रिया की कोटि क्या है, एक होती है, उसे क्या बोला जाता है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया। तो इसमें क्या होता है, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें क्या है, अभिकारक, जिसमें अभिक्रिया का वेग जो है अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर करता है, सांद्रण पर निर्भर करता है, अभिकारकों के एक सांद्रण पर। अभिकारक, अभिक्रिया का वेग एक अभिकारक के, एक अभिकारक के, के सांद्रण पर निर्भर करता है। और जो रेट होता है वह प्रोपोर्शनल होता है अभिकारकों के सांद्रण के प्रथम घात के। किसके होता है, प्रथम घात के। तो अभिक्रिया का वेग क्या होता है, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया का वेग एक अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर करता है, उसे क्या बोला जाता है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया, प्रथम कोटि की अभिक्रिया। और साथ ही क्या है, अभिक्रिया का जो वेग होता है वह अभिकारकों के सांद्रण के प्रथम घात के समानुपाती होता है। फॉर एग्जाम्पल, कोई रिएक्शन है ए गिव्स प्रोडक्ट पी, तो यहाँ से जो रेट हो जाएगा, वेग हो जाएगा, वह क्या हो जाएगा, इज प्रोपोर्शनल ए की पावर वन, रेट बराबर के ए की पावर वन। या फिर कोई रिएक्शन ऐसी हो A plus B gives P, तो इसमें क्या हो जाएगा, rate is equal to K A की पावर जीरो बी की पावर वन, या फिर rate is equal to K A की पावर वन बी की पावर जीरो। तो यहाँ पर जो एन आएगा, Order of reaction आएगा, जीरो प्लस वन या वन प्लस जीरो क्या है, बराबर one plus zero is equal to one, यानी कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। यहाँ पे एन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन। उदाहरण देखते हैं यहाँ पर, तो उदाहरण की बात करें तो क्या हो जाएगा, C two H five C L ethyl chloride, जब विघटन होता है तो क्या है, C two H four plus H C L, तो इसके लिए जो रेट होगा बराबर K C two H five C L की पावर वन, और यहाँ पर एन क्या हो गया, वन, तो अभिक्रिया की कोटि क्या है यहाँ पर वन। या फिर हम दूसरा एग्जाम्पल ले लें, अमोनियम नाइट्रेट का विघटन। अमोनियम नाइट्रेट जब विघटित होता है तो क्या है, N two plus two H two O में, तो क्या हो जाएगा, N H four N O two gives N two plus two H two O. ये फर्स्ट एग्जाम्पल, ये सेकेंड एग्जाम्पल। तो यहाँ पर रेट क्या हो जाएगा, rate is equal to K, K के यहाँ पर वेग स्थिरांक, दर स्थिरांक, विशिष्ट अभिक्रिया दर, N H four N O two की पावर वन, तो यहाँ पर भी क्या है, N is equal to one. Next यहाँ पर बात करते हैं द्वितीय कोटि की अभिक्रिया। द्वितीय कोटि की अभिक्रिया, द्वितीय कोटि की अभिक्रिया क्या होती है, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया का वेग जो है दो अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर करता है। क्या करता है, अभिक्रिया का जो वेग होता है वह दो अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर करता है, और यानी कि जो रेट होता है, जो अभिक्रिया का वेग होता है वह प्रोपोर्शनल होता है अभिकारकों के सांद्रण के द्वितीय घात के, द्वितीय घात के। माना माना हमारे पास कोई रिएक्शन है ए गिव्स पी, तो इसके लिए जो रेट होगा, रेट इज प्रोपोर्शनल ए की पावर टू, तो रेट बराबर हो जाएगा के ए की पावर टू, और एन क्या है यहाँ पर टू है। हो सकता है इस प्रकार से भी हो, A plus B gives P, तो यहाँ पर क्या हो, rate is equal to A की पावर वन बी की पावर वन, या फिर rate is equal to A की पावर टू या फिर बी की पावर जीरो, या फिर rate is equal to A की पावर जीरो बी की पावर टू। तो इस प्रकार से कुछ भी यहाँ पर हो सकता है, जिसका एन क्या है, एक प्लस एक दो, दो प्लस जीरो दो, दो जीरो प्लस दो क्या है दो।
नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं उदाहरण की। उदाहरण क्या है इसका, तो उदाहरण है यहाँ पर two N O two gives two N O plus O two. तो यहाँ पर रेट क्या हो जाएगा, rate is proportional N O two की power two, rate is equal to K की पावर के इंटू एन ओ टू की पावर टू। तो यहाँ पर एन क्या है, Order of reaction क्या है टू। ऐसे ही दूसरा एग्जांपल देखते हैं, H two plus I two gives two H I. तो यहाँ पर रेट क्या हो जाएगा, rate is proportional H two की पावर वन आई टू की power one, rate is equal to K H two की पावर वन आई टू की पावर वन। तो यहाँ पर एन यानी कि Order of reaction क्या हो जाएगा, one plus one is equal to two. Next यहाँ पर बात करते हैं तृतीय कोटि की अभिक्रिया की, थर्ड Order of reaction. तो तृतीय कोटि की अभिक्रिया क्या होती है, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया का वेग तीन अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर करता है। कितने, तीन अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर करता है। और जो रेट यानी कि अभिक्रिया का जो वेग होता है वह अभिकारकों के सांद्रण के तृतीय घात के समानुपाती होता है। क्या होता है, तृतीय घात के समानुपाती होता है। फॉर एग्जाम्पल माना कोई रिएक्शन है ए पी, ठीक है, या फिर A plus B gives P, या फिर A plus B plus C gives P. तो यहाँ पर क्या होगा, रेट इज प्रोपोर्शनल ए की पावर थ्री, रेट बराबर के ए की पावर थ्री, एन क्या है यहाँ पर अभिकारक के सांद्रण की घात कितनी है तीन, तो थर्ड Order of reaction. यहाँ पे क्या हो सकता है, rate is equal to K A की पावर थ्री बी की पावर जीरो, या फिर rate is equal to K A की पावर टू बी की पावर वन, या फिर rate is equal to K A की पावर वन बी की पावर टू, या फिर rate is equal to K A की पावर जीरो बी की पावर थ्री। तो यहाँ पर सभी कंडीशन में आपको दिख रहा होगा जितने भी हम मैंने यहाँ पर मैथमेटिकल एक्सप्रेशन लिखे हैं इस इक्वेशन के लिए। तो यहाँ पर क्या है, जो Order of reaction है तीन है, three plus zero three, two plus one three, one plus two three और जीरो प्लस थ्री थ्री। ऐसे ही यहाँ पर rate is equal to K A की पावर वन बी की पावर वन सी की power one, rate is equal to के ए की पावर थ्री, बी की पावर जीरो, सी की power zero. Rate is equal to K A की पावर जीरो, बी की पावर थ्री, सी की पावर जीरो। रेट के ए की पावर जीरो, बी की पावर जीरो, सी की पावर थ्री, या फिर यहाँ पे क्या हो जाए, रेट के ए की पावर टू, बी की पावर वन, सी की पावर जीरो, या फिर के ए की पावर टू, बी की पावर वन, सॉरी बी की पावर जीरो कर लो, सी की पावर वन, या फिर के ए की पावर टू, नहीं ए की पावर जीरो कर लो, ए की पावर जीरो, बी की पावर टू, सी की पावर वन। इस प्रकार से जो हम यहाँ पर क्या है, जितनी भी कंडीशन निकलती हैं उनके लिए आप देख सकते हैं three plus zero plus zero three, या फिर zero plus three plus zero three, ये N, zero plus zero plus three three, two plus one zero three, two plus zero plus one three और थ्री। और भी कंडीशन आ सकती हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है इस प्रकार से क्या है rate of reaction ज्ञात किया जाता है। तृतीय कोटि की अभिक्रिया क्या होती है, जिस अभिक्रिया की कोटि जो है तीन होती है उसे क्या बोला जाता है, तृतीय कोटि की अभिक्रिया। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं स्टूडेंट अभिक्रिया की कोटि से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदुओं की। तो जो पहला पॉइंट है, अभिक्रिया की कोटि क्या है, कुछ भी हो सकती है, यानी कि जीरो भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, भिन्नात्मक भी हो सकती है, फ्रैक्शनल वैल्यू भी हो सकती है। तो इसी आधार पर जो है हम अभिक्रिया की कोटि को क्या है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया, शून्य कोटि की अभिक्रिया या फिर द्वितीय कोटि की अभिक्रिया, तृतीय कोटि की अभिक्रिया के रूप में बोल सकते हैं। इसी आधार पर कि हम अभिक्रियाओं को जो है शून्य कोटि की अभिक्रिया, प्रथम कोटि की अभिक्रिया, द्वितीय कोटि की अभिक्रिया, तृतीय कोटि की अभिक्रिया कहकर बोलते हैं। तो अभिक्रिया की कोटि, अभिक्रिया की कोटि नेगेटिव भी हो सकती है, जीरो भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है, या फिर फ्रैक्शनल में भी हो सकती है, भिन्नात्मक। First point. सेकंड पॉइंट जो है, अभिक्रिया की कोटि होती है, यह क्या होता है, प्रायोगिक मान होता है, यानी कि ये एक्सपेरिमेंट वैल्यू होती है, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू होती है ये जो अभिक्रिया की कोटि होती है। तो जो अभिक्रिया की कोटि होती है वह किसी भी संतुलित रासायनिक अभिक्रिया की स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट पर निर्भर नहीं करता है। जो सेकंड पॉइंट है, अभिक्रिया की कोटि, अभिक्रिया की कोटि संतुलित रासायनिक अभिक्रिया के स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट पर निर्भर नहीं करता है। संतुलित रासायनिक अभिक्रिया के स्टोइकियो, स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट यानी कि गुणांक पर, गुणांक पर निर्भर नहीं करता है, निर्भर नहीं करती है। फॉर एग्जांपल ले लेते हैं हम two N two O five, two N two O five gives four N O plus O two. यदि हम जो है एक्सपेरिमेंटल वैल्यू देखें, यहाँ पर रेट ऑफ जो रेट नियम के अकॉर्डिंग देखें, इसका एक्सपेरिमेंटल वैल्यू देखें, यानी कि इसकी जो अभिक्रिया की कोटि होगी उसके लिए मान देखें तो रेट क्या होगा, rate is proportional N two O five की पावर वन। जब जो है एक्सपेरिमेंट किया तो हमें ये प्राप्त होता है कि जो रेट डिपेंड कर रहा है वह एन टू ओ फाइव की एक घात पर डिपेंड कर रहा है। तो यहाँ से क्या ये एक्सपेर प्रयोग के आधार पर, प्रयोग से तो rate is equal to K N two O five की पावर वन, तो एन क्या है यहाँ पर वन है। लेकिन यदि हम गुल्डबर्ग एवं वेगे के द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम को देखें, जिसके अकॉर्डिंग क्या था, स्थिर ताप पर जो है अभिक्रिया की कोटि क्या है, संतुलित रासायनिक अभिक्रिया के स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक पर डिपेंड करती है। यानी कि यहाँ पर जो ये हमने rate law लिखा, वहाँ पर जो पावर है, पावर में जो है स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक देखने को मिलता है। गुलबर्ग एवं वेगे के अकॉर्डिंग क्या होना था, गुलबर्ग एवं वेगे के द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम से, वेगे के द्रव्यानुपाती, द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम से यहाँ पर जो मान हमें प्राप्त होना था वह होना था rate is equal to K N two O five की पावर टू, यानी कि जो यहाँ पर स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है उस पर डिपेंड करता है। लेकिन जब हमने प्रैक्टिकल किया तो प्रैक्टिकल में क्या आया, स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट पर डिपेंड नहीं करती है। जो भी अभिक्रिया की कोटि होती है या फिर rate law जो होता है वह स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट पर डिपेंड नहीं करता है। यानी कि जो ये गुलबर्ग एवं वेगे का द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम था यह फेल हो गया। ठीक है, क्या हो गया, फेल हो गया, क्योंकि प्रयोग किए तो प्रयोग को तो झुटला नहीं सकते ना, कोई भी महान से महान महात्मा आ जाए तो वो प्रयोग के आंकड़ों को झुटला नहीं सकता है। तो प्रयोग के आधार पर यहाँ पर क्या है, इसकी कोटि यानी कि n is equal to one है और गुलबर्ग एवं वेगे के द्रव्यानुपाती मास एक्शन लॉ के अकॉर्डिंग यहाँ पर एन क्या है, टू है, जो कि यहाँ पर इस रिएक्शन के लिए गलत है। तो जब ये गलत है तो गुलबर्ग एवं वेगे का नियम दिया ही क्यों गया? तो गुलबर्ग एवं वेगे के नियम जो है सिर्फ और सिर्फ सामान्य अभिक्रियाओं के लिए लागू होते हैं। सामान्य अभिक्रियाएं वे अभिक्रियाएं होती है जो एक स्टेप में होती हैं। अभिक्रियाएं क्या है, हमारे पास दो टाइप से होती हैं, ये नोट डाउन कर लें आप। अभिक्रियाएं क्या है, अभिक्रियाएं जो है हमारे पास टू टाइप से होती है, दो टाइप की रिएक्शन होती हैं। एक होती है सामान्य यानी कि सिंपल रिएक्शन, सिंपल रिएक्शन, और सेकंड होती है कॉम्प्लेक्स रिएक्शन।
सिंपल रिएक्शन क्या होती है, जो कि क्या है, एक ही स्टेप में, सिंगल स्टेप में कंप्लीट होती है, सिंगल स्टेप में कंप्लीट होती है और वही सिंगल स्टेप जो है उसका रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है। क्या होता है, यही स्टेप जो है वेग निर्धारक, वेग निर्धारक, वेग निर्धारक पद होता है, जो कि क्या है, गुल्डबर्ग एवं वेगे के नियम जो है यहाँ पर लागू होते हैं। सिंपल सिंगल स्टेप रिएक्शन में फॉलो करता है कौन सा नियम, गुल्डबर्ग एवं वेगे का नियम, वेगे का नियम ये लागू होता है। लेकिन कॉम्प्लेक्स रिएक्शन क्या होती है, जो जो है एक से अधिक स्टेप में कंप्लीट होती है, एक से अधिक स्टेप में, एक से अधिक स्टेप में कंप्लीट होती है। और यहाँ पर क्या होता है, दो या तीन स्टेप में जो है रिएक्शन कंप्लीट होती है, लेकिन यहाँ पर जो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है उन सभी स्टेप्स में से जो सबसे स्लोएस्ट स्टेप होगा, जो सबसे स्लोएस्ट स्टेप होगा उस पर डिपेंड करता है। क्या होगा, सपोज that तीन से चार स्टेप में रिएक्शन जो है कंप्लीट हो रही है और उसमें जो सबसे स्लोएस्ट स्टेप है वो दूसरा है, तो वहाँ पर क्या है, जो दूसरे स्टेप के कोफिशिएंट हैं, जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है, वे आ जाएंगे। यहाँ पर वेग लॉ में वे क्या है, स्लोएस्ट स्टेप के स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट आ जाएंगे। तो यहाँ पर क्या होता है, एक से अधिक स्टेप में कंप्लीट होती है और स्लोएस्ट स्टेप, स्लोएस्ट स्टेप वेग निर्धारक पद होता है, वेग निर्धारक पद होता है। तो गुल्डबर्ग एवं वेगे का लॉ जो था वह सिंपल सिंगल स्टेप वाली रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए लागू हुआ था, जिसमें देखा गया कि जो rate law था वहाँ पर जो है जो संतुलित रासायनिक समीकरण के स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट थे वो वहाँ पर पावर में दिखाई दे रहे थे। फॉर एग्जाम्पल, इसके लिए एग्जाम्पल देखते हैं, H two plus I two gives two H I, क्या है, H two plus I two gives two H I. तो यहाँ पर जो रेट होगा, जो रेट होगा इज इक्वल टू के एक एच टू की पावर वन और आई टू की पावर वन, एच टू की पावर भी वन और आई टू की पावर भी वन। तो यहाँ पर जो ये सिंगल स्टेप रिएक्शन होने के कारण जो है इनके जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है वे क्या हैं, यहाँ पर rate law में पावर में दिख रहे हैं हमें। तो ये हो जाएगा, इसका जो एन हो जाएगा one plus one is equal to two. तो इसमें क्या है, गुल्डबर्ग एवं वेगे का नियम जो है सिर्फ और सिर्फ सिंपल सिंगल स्टेप वाली रिएक्शन के लिए लागू था, जिसमें क्या होता है जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है उनके गुणांकों को जो है पावर में रख दिया जाता है और वेग नियम को निर्धारित किया जा सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं तीसरे पॉइंट की, कि जो अभिक्रिया का वेग होता है वह उत्पाद के सांद्रण पर भी निर्भर कर सकता है। कई रिएक्शन ऐसी होती हैं जो कि क्या है, उत्पाद के सांद्रण पर भी निर्भर कर सकती हैं। तो देखते हैं, तीसरा क्या था, रेट यानी कि अभिक्रिया का वेग उत्पादों के सांद्रण पर भी, सांद्रण पर भी निर्भर कर सकता है, कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल ओजोन का ले लो, two O three gives three O two. तो इसके लिए जो रेट एक्सप्रेशन होगा, rate law का एक्सप्रेशन होगा जो, वह क्या होगा, इज प्रोपोर्शनल ओ थ्री की पावर टू और ओ टू की पावर माइनस वन। तो यहाँ पर दिख रहा होगा ओ टू क्या है, प्रोडक्ट है, ओ टू क्या है यहाँ पर प्रोडक्ट है, और यहाँ पर जो है ये ओ टू की माइनस वन पावर पर डिपेंड कर रहा है, यानी कि प्रोडक्ट भी यहाँ पर वेग नियम पर उपस्थित हो सकता है। वेग नियम में जो है प्रोडक्ट की भी उपस्थिति हो सकती है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर चौथे पॉइंट की। चौथा जो पॉइंट है वह है अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग कुछ अभिकारकों के सांद्रण पर भी, कुछ अभिकारकों के सांद्रण पर ही, कुछ अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर हो सकता है। कहने का मतलब है कि यदि हमारे पास रिएक्शन में जो है तीन अभिकारक हैं तो क्या पता जो है उस रिएक्शन में जो है जो अभिक्रिया का वेग है वह एक ही अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर कर रहा हो, या फिर दो अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर कर रहा हो, या फिर तीनों ही अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर कर रहा हो, यानी कि सभी अभिकारकों के सांद्रण पर भी निर्भर कर सकता है, कुछ अभिकारकों के सांद्रण पर भी निर्भर कर सकता है। तो N O two plus, example क्या है इसका, N O two plus C O gives N O plus C O two. तो यहाँ पर क्या होता है, जो rate of reaction यानी कि जो रेट होता है, रेट के एन ओ टू की पावर टू और सी ओ की पावर जीरो। क्या हो रहा है, रेट जो है के एन ओ टू की पावर टू, सी ओ की पावर जीरो, यानी कि यहाँ पर जो है सी ओ पर डिपेंड नहीं कर रहा है। जो रेट नियम है, जो अभिक्रिया का वेग है, वह कार्बन मोनोऑक्साइड के सांद्रण पर निर्भर नहीं कर रहा है। तो मैं इसको जो है यहाँ पर नहीं भी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर क्या है, जो रेट है वह सिर्फ और सिर्फ एन ओ टू के सांद्रण पर निर्भर कर रहा है। और यदि हम यहाँ पर जो है वेगे और गुल्बर के नियम के अकॉर्डिंग चलते तो क्या होता, वेगे और गुल्बर के नियम के अकॉर्डिंग होना था के NO2 की पावर वन, CO की पावर वन, जो कि रॉन्ग है, क्योंकि ये एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है। जो यहाँ पर एन है टू आ रहा है और यहाँ पर भी क्या है एन टू ही आ रहा है, लेकिन यहाँ पर क्या है CO के सांद्रण पर डिपेंड कर रहा है और एक घात पर डिपेंड कर रहा है, लेकिन यहाँ पर जो है CO का सांद्रण कहीं है ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ क्या है NO2 के सांद्रण पर ही निर्भर कर रहा है। तो ये क्या था, गुल्डबर्ग एवं वेगे के अकॉर्डिंग, गुल्डबर्ग एवं वेगे। तो नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं, जो पांचवा बिंदु है वह है कि जो अभिक्रिया का वेग है वह उत्पाद के सांद्रण पर भी निर्भर कर सकता है। क्या है, जो वेग नियम है उसमें उत्पाद के सांद्रण की भी उपस्थिति हो सकती है। फिफ्थ पॉइंट क्या है, अभिक्रिया का रेट यानी कि अभिक्रिया का वेग, वेग उत्प्रेरक, उत्प्रेरक के सांद्रण पर भी निर्भर कर सकता है, कर सकता है। तो एग्जाम्पल के लिए two S O two plus O two gives two S O three, two S O two plus O two gives two S O three, और किसकी उपस्थिति में, एन ओ की। तो यहाँ पर जो अभिक्रिया का वेग यानी कि रेट जो है डिपेंड करता है O2 पर और इस NO पर, किस पर, O2 पर और इस NO पर। तो यहाँ पर जो रेट हो जाएगा, rate is proportional O2 की पावर टू और NO की पावर वन, और ये NO यहाँ पर क्या है, उत्प्रेरक है, क्या है, उत्प्रेरक है। और यहाँ पर जो है वेग नियम में आप देख रहे होंगे कि NO की उपस्थिति है। तो इस प्रकार से जो है ये महत्वपूर्ण बिंदु है और यहाँ पर n क्या हो जाएगा, two plus one is equal to three. तो Order of reaction क्या हो जाएगा इस रिएक्शन के लिए, थ्री हो जाएगा, तृतीय कोटि की अभिक्रिया हो जाएगी। तो इस प्रकार से जो है ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु थे अभिक्रिया की कोटि से संबंधित। क्या क्या थे वो, कि अभिक्रिया की जो वेग है वह उत्प्रेरक के सांद्रण पर भी निर्भर कर सकता है। दूसरा जो था अभिक्रिया का जो वेग है वह उत्पादों के सांद्रण पर भी निर्भर कर सकता है। तीसरा क्या था, अभिक्रिया का जो वेग है वह सभी अभिकारकों के सांद्रण पर या फिर कुछ ही अभिकारकों के सांद्रण पर भी निर्भर कर सकता है। और जो चौथा था वह था कि जो अभिक्रिया की कोटि होती है वह प्रायोगिक मान होता है, यानी कि अभिक्रिया की कोटि जो है हम सिर्फ और सिर्फ क्या है प्रयोग के आधार पर निर्धारित कर सकते हैं, ना कि किसी संतुलित रासायनिक अभिक्रिया के स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से। यानी कि जो अभिक्रिया की कोटि होती है या अभिक्रिया की जो दर होती है, अभिक्रिया का जो वेग होता है वह किसी संतुलित रासायनिक अभिक्रिया के स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट पर डिपेंड नहीं करता है। जो वेग और गुल्डबर्ग का द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम था वह सिर्फ और सिर्फ सामान्य एकल पद वाली अभिक्रियाओं के लिए लागू हुआ था, जिसमें क्या है अभिक्रिया का जो वेग है वह स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट पर डिपेंड कर रहा था। और जो पहला पॉइंट था वह था अभिक्रिया की कोटि जो है जीरो, धनात्मक, ऋणात्मक या फिर भिन्नात्मक कुछ भी हो सकती है। तो आज के लिए इतना ही, thank you.